हेलो दोस्तों, तो आज हम बात कर रहे हैं साउथ कोरिया के टूरिस्ट वीज़ा के बारे में। आपने मेरी फ़िलीपींस वाली वीज़ा सीरीज़ देखी होगी, अगर नहीं देखी है तो मैं आई बटन में इसका लिंक डाल देता हूँ, आप वो देख लेना। तो आज का टॉपिक है कि इंडियंस के लिए साउथ कोरिया का वीज़ा कैसे लगेगा। तो अभी इंडिया के अंदर साउथ कोरिया का वीज़ा आप सिर्फ वीएफएस की साइट से ले सकते हैं। इसका मतलब है कि आपको वीएफएस के ऑफिस विज़िट करना पड़ेगा, एप्लीकेशन सेंटर विजिट करना पड़ेगा और वहाँ आपको साउथ कोरिया के लिए टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करना है। Direct embassy visa application form नहीं ले रही है। तो आओ शुरू करते हैं कि कैसे आपको वीएफएस से अपॉइंटमेंट लेना है, क्या डॉक्यूमेंट्स है, कौन सा वीज़ा टाइप है, क्या फ़ीस है, क्या डॉक्यूमेंट्स हैं। तो इस वीडियो में हम इस पूरे चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो पहले चलते हैं वीएफएस की ऑफिशियल साइट पर। ग्लोबल, आप सबको पता है कि VFS Global एक कंपनी है, एक मीडिएटर है एम्बेसी और ट्रैवलर के बीच में। इनका कोई रोल नहीं होता कि आपका वीज़ा लगेगा नहीं लगेगा। ये एक जस्ट एक आप कह लो एक कोरियर वाले काम करते हैं कि आपसे इन्होंने कंपनी के बिहाफ पे सारे डॉक्यूमेंट्स, आपके पासपोर्ट्स लिए, एम्बेसी की फ़ीस ली और अपना कुछ इसमें परसेंटेज ऐड करके ये आपसे ले लिया और वो डॉक्यूमेंट सारे जाके एम्बेसी में सबमिट करवा दिए। अब ये टोटल जो डिसीज़न है आपको वीज़ा देना ना देना, कितने दिन का देना, ये काउंसलर पे डिपेंड करता है। काउंसलर जो डिसीज़न देगा वो आपको मानना पड़ता है। और एम्बेसी से ये लोग passport लाकर आपको या तो बाई हैंड दे देते हैं अगर आप सेंटर में विजिट करेंगे, या आपसे ये कोरियर चार्ज लेके आपको कोरियर कर देंगे। वीएफएस का सिर्फ इतना रोल है। शेनगन वगैरह के लिए ये वीएफएस एम्बेसी के बिहाफ पे आपका बायोमेट्रिक्स भी करते हैं, जैसे फ़ोटो, आपका फिंगरप्रिंट स्कैन, रेटिना स्कैन, ये भी करते हैं। तो इनका कोई गारंटी, इनकी श्योरिटी नहीं है कि वीज़ा लगेगा नहीं लगेगा। इन्होंने आपसे डॉक्यूमेंट्स लिए और एम्बेसी में दे दिए, इनका काम ख़त्म। इसके लिए उन्होंने अच्छे खासे पैसे आपसे ले लिए हैं। वीएफएस में कुछ भी फ्री नहीं है। इवन आप अगर आप दो मैसेज का मैसेज पैक भी लेते हैं तो आपको उसके लिए भी तीन सौ से पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे। तो मतलब पूरी दुकानदारी है। खैर आपके पास ऑप्शन दूसरा नहीं है तो हमें यही ऑप्शन ऑप्ट करना पड़ता है। तो सबसे पहले जब आपको एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है साउथ कोरिया के लिए, तो कोविड से पहले आप South Korea के लिए जब वीएफएस में जाते थे तो आपको कोई भी अपॉइंटमेंट की ज़रूरत नहीं होती थी, लेकिन जब अब कोविड के बाद दो साल बाद एम्बेसीज खुली हैं तो सब ने अपने नॉर्म्स, अपने पॉलिसीज़ चेंज की है। वीएफएस ने भी कर दिया कि अब आप पहले अपॉइंटमेंट लेके आइए। तो आज हम अभी देख रहे हैं कि अभी हम लोग ये इसके लैंडिंग पेज पे हैं, VFS Global Korea site पे। तो ये देखिए यहाँ है बुक एन अपॉइंटमेंट। अपन पहले अपॉइंटमेंट बुक करेंगे क्योंकि आपके पास में डेट होनी चाहिए ना कि आप कौन सी डेट पे जाकर सबमिट करोगे। तो जो अर्लीस्ट डेट होगी ये दिखा देगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ इसके बुक अपॉइंटमेंट के सेक्शन में। यहाँ से हमें सबसे पहले अपने लिए डेट बुक करनी है, जिस डेट पे जाके हम लोग अपना passport, अपने एप्लीकेशन फॉर्म और दूसरे डॉक्यूमेंट्स सबमिट कर पाएंगे। तो schedule appointment, country South Korea, India के रहने वाले हैं, South Korea एप्लीकेशन सेंटर में करना। देखिए यहाँ एम्बेसी नहीं आ रही है, तो एम्बेसी आपका passport डायरेक्ट आपसे नहीं लेगी। अब किस लिए करना है, तो हमें शॉर्ट टर्म करना है। अब ये दिखा देगा आपके पास में अर्लीस्ट डेट कौन सी है, तो ये देखिए पंद्रह जुलाई अभी अर्लियर डेट आ रही है। मेरे केस में जो अर्लियर डेट थी वो थी बाईस जून। मैंने बाईस जून को वी एफ एस में अपने एप्लीकेशन और बाकी डॉक्यूमेंट सबमिट किए थे और ट्वेंटी नाइन्थ जून दोपहर में मेरा वीज़ा अप्रूव हो चुका था। शॉर्ट टर्म वीज़ा जो है इंडिया के अंदर अभी सात दिन मिनिमम में प्रोसेस हो रहे हैं और मैक्सिमम नौ से बारह दिन भी लग रहे हैं। इनके पास एक एक्सप्रेस सर्विस भी है जो मैं आगे बताता हूँ। फ़िलहाल ये एक्सप्रेस सर्विस सस्पेंडेड है। खैर, आपका यहाँ अपॉइंटमेंट हो गया, आपके पास में एक ईमेल आ जाएगा अपॉइंटमेंट का। आपको वो ईमेल का प्रिंट आउट या उसका सॉफ्ट कॉपी वी एफ एस के बाहर जो गार्ड बने हुए हैं उनको दिखाना है, उसके बाद ही आपको एंट्री मिलेगी। अपॉइंटमेंट से आप पंद्रह से बीस मिनट पहले पहुंच जाइए। मान लो जैसे आपका नौ बजे का अपॉइंटमेंट आया है या साढ़े नौ का आया है, तो साढ़े नौ का आया है तो आप रफली नौ बजे वहाँ पहुँच जाइए। वी एफ एस के अंदर कुछ भी चीज़ अलाउ नहीं है, जैसे जो भी मत जैसे laptop, pen drive, hard disk, hard drive कुछ भी आप नहीं ले जा सकते। अगर आपके पास में है तो आपको लॉकर रखना पड़ेगा। लॉकर का भी शायद दो सौ या तीन सौ रुपया घंटा के लोग चार्ज कर रहे हैं। तो बेटर आप कुछ मत लेके जाइए, सिंपल आपका बैग या आपके डॉक्यूमेंट्स की जो फाइल हो वो साथ में कैरी कीजिए। अननेसेसरी गैजेट्स वगैरह कुछ मत साथ लेके जाइए। तो खैर यहाँ आपका हो चुका है अपॉइंटमेंट। अब हम आते हैं दूसरी चीज़ पे। इसके बाद अब कौन सा वीज़ा आपको लगवाना है। जैसे मेरे केस में मैंने शॉर्ट टर्म टूरिस्ट वीज़ा लिया था, तो उसका मैं बता देता हूँ आपको क्या है। मुझे सिंगल एंट्री वीज़ा मिला था जो कि नाइन्टी डेज़ के वैलिडिटी के साथ में आता है। बाकी का देखो मुझे नहीं पता तो मैं नहीं कह पाऊँगा आपको। शॉर्ट टर्म टेम्प्रेरी विजिट, अब इसके आप सबसे फ़ीस देख लेते हैं। फ़ीस है इसकी ट्वेंटी एट हंड्रेड जो एम्बेसी की फ़ीस है, बाकी दूसरे और हैं आप देख लेना साइड पे। एक्सप्रेस सर्विस जो तीन दिन में आती है, लेकिन ये सस्पेंडेड है अभी, ये वियतनाम के लिए। और इसके बाद तेरह सौ अस्सी रुपये वी एफ एस के चार्ज हैं, प्लस जी एस टी वगैरह जो लगेगी लगेगी। फाइल अगर कुछ कोलकाता से भरते हैं तो एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, दिल्ली से कोरियर करवाते हैं साढ़े पाँच सौ रुपये। मतलब पूरी अच्छी खासी दुकानदारी है। फ़ोटोकॉपी के दो रुपये, फ़ोटो खिंचवाते हैं डेढ़ सौ रुपये की छः फ़ोटो। तो मतलब कुल एक पूरी बनिया की दुकान है ये, कुछ भी आपको फ्री या नहीं मिलने वाला। तो हम लोग जा रहे हैं अभी short term single entry visa, जिसको आपको देने हैं अट्ठाईस सौ रुपये प्लस तेरह सौ अस्सी और कुछ टैक्स वगैरह मिला के। अब सबसे पहले देखते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए इसके लिए। देखिए, डॉक्यूमेंट लगभग हर कंट्री के लिए सेम ही होते हैं, कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। तो इसका भी सेम वही है, हमें चाहिए टूरिस्ट वीज़ा साइट सीइंग के लिए। तो ये है चेकलिस्ट इनकी। Original passport with more than six months validity. यहाँ पे एक और चीज़ ध्यान रखना कि ये लोग सारे passport आपके पुराने जितने भी passport हैं सबकी डिमांड करते हैं। मेरे केस मेरे पास में तीन पासपोर्ट्स हैं, तो तीनों मांगे थे, और आप तीनों passport को आप अपने साथ में स्टेपल मत कीजिए, उनको रबर बैंड से साथ में फिक्स कर दीजिए। स्टेबल passport ये लोग नहीं लेते हैं। तो जो आपका करंट passport होगा उसका लास्ट डेट और ओल्ड passport का फर्स्ट पेज आप रबर बैंड से बैंड कर दीजिए। इस हिसाब से आप उसको बना के लेके जाइए। टू बाई टू की white background, matte finish, eighty percent face visible, ये आपको दो फ़ोटो चाहिए। इनका अपडेटेड जो वीज़ा फॉर्म है वो आपको चाहिएगा, जो आपको वी एस की साइड से मिल जाएगा। अब देखिए, चौथे में और पाँचवें नंबर में बहुत कन्फ्यूज़न है, तो मैं बताता हूँ आपको। पहले ये लोग या तो एक साल की I T R मांगा करते थे या सिक्स बैंक की बैंक स्टेटमेंट मांगा करते थे, लेकिन आज के डेट में ये लोग दोनों मांग रहे हैं। आपको एक साल की I T R दिखानी है, इसके साथ में आपको अपने सेविंग बैंक अकाउंट का सिक्स मंथ्स का बैंक स्टेटमेंट, जिसके हर पेज पर स्टैम्प्ड और बैंक ऑफिशियल का साइन होना ज़रूरी है, ये दिखाना है। तो ये आपको दोनों करने हैं, और वाला सीन नहीं है अभी, ठीक है। इसके बाद सिक्स नंबर पर हेल्थ कंडीशन फॉर्म एक और साइड पे दिया हुआ दिखाता हूँ अभी, वो भरना है, और आइसोलेशन का एक फॉर्म ये आपको भरना है। ये है चेकलिस्ट इसमें। इसके अलावा अब जो है फ़ीस ट्वेंटी एट हंड्रेड, एक्सप्रेस मैंने बोला था सस्पेंडेड है, वी एफ एस चार्जेस तेरह सौ अस्सी, कोरियर ये, और फॉर्म फिलिंग चार्ज भरते हैं तो ये ये आपको लेके जाने हैं कैश में।
अब जैसे मेरे केस में ये पूछते हैं प्रूफ क्या है आपके फाइनेंस, कैसे आप सपोर्ट करते हैं अपने आप को। तो जैसे मैं बिजनेसमैन हूँ तो उन्होंने उसके साथ मुझे जीएसटी फॉर्म मांगा था, मेरे करंट अकाउंट की सेविंग, करंट अकाउंट की स्टेटमेंट मांगी थी वो भी सिक्स मंथ्स की। इसके अलावा मेरे पास में कुछ म्यूचुअल फंड्स थे, कुछ इन्वेस्टमेंट्स थे, कुछ एल आई सीज़ थी, तो उनका भी मैंने उनको साथ में प्रिंट आउट निकाल के दिया था। उससे क्या होता है ना कि आपकी एक फाइनेंशियल स्टेटस एक अच्छा होता है तो उनको थोड़ा ईजी रहता है कि यार आप वापस आ जाओगे, रहोगे नहीं। तो बेटर है कि जो इन्वेस्टमेंट्स आपके पास में हैं वो आप साथ में लगा दो। प्रॉपर्टी के पेपर्स हर जगह ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन आप अपने इन्वेस्टमेंट्स, आपकी एफ डीज़, आपके पास कोई फंड्स हैं, बॉन्ड्स हैं, वो साथ में आप लगाइए, इससे केस आपका स्ट्रॉन्ग होता है। ट्रैवल इंश्योरेंस मेरे पास में थी, मैंने एक साल की करवा रखी है। आप पॉलिसी बाज़ार से आराम से सस्ते में ले सकते हैं। मेरे केस में जैसे मैं हर दो तीन महीने से घूमना जाता हूँ तो मैंने एक साल की ले रखी है, लगभग साढ़े साढ़े चार हज़ार के आसपास पड़ी थी मुझे, तो वो ट्रैवल इंश्योरेंस लगा दी थी मैंने, और बाकी मैंने बता दिया आपको। अब देखते हैं ये फॉर्म्स वगैरह क्या क्या करा के। तो सबसे पहले देखते हैं हम इसका वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म। ये आप हमेशा याद रखिए कि आप जब भी वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं तो वो मोस्ट अपडेटेड फॉर्म हो और उसको क्लियरली कैपिटल लेटर्स में ब्लैक बॉल पेन से भरिए। आइए देखते हैं। सबसे फर्स्ट नंबर पॉइंट है पर्सनल डिटेल्स। फैमिली नेम जो आपका सरनेम चल रहा है, गिवन नेम जो आपको दिया गया है। मेरे केस में family name Soni, given name Arvind. आपका जो भी जेंडर है, डेट ऑफ बर्थ, कौन सी नेशनलिटी आप रखते हैं, कौन सी कंट्री में आपका बर्थ हुआ है, और नेशनल आईडी नंबर। जैसे हमारे इंडिया में हमारे आईडी नंबर जो नेशनल आईडी नंबर है वो आधार कार्ड है, तो आप डाल सकते हैं। आपने कोई और नाम से कभी कोरिया ट्रेवल किया हो तो नो, मेरे केस में नो, आप अपना देख लेना भाई। सेकंड नंबर है passport डिटेल। आपका passport टाइप्स, जनरली हमारा passport टाइप्स ऑर्डिनरी या रेगुलर होता है, तो आप रेगुलर पर टिक कर दीजिए। Passport number, country of passport India, कहाँ से इशू हुआ है, issue date, date of expiry. कोई दूसरा वैलिड passport ऑब्वियसली नहीं होता है तो आप नो कर सकते हैं। Passport टाइप सेम रेगुलर। अब है कॉन्टैक्ट नंबर, थर्ड नंबर, इसमें आप अपना एड्रेस, मोबाइल नंबर, ईमेल डाल सकते हैं। ईमेल वगैरह से पूछते हैं, कई बार कुछ उनको अदर डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है तो ये आपको कॉल कर सकते हैं या आपको ईमेल कर सकते हैं, लेकिन passport का स्टेटस आपको ये मेल नहीं करते कभी भी। ये सब कुछ हो गया। इसके बाद फोर्थ नंबर है आपका शादीशुदा जीवन, या आप कमा रहे हैं या क्या है, मैरिटल स्टेटस, आप मैरिड हैं, जो भी है, आप कितने बच्चे हैं, क्या है, कितनी एज है, ये सब यहाँ पूछते हैं, तो आप डाल दीजिए। एजुकेशन, ये ये भी पूछते हैं कौन कहाँ से आपने डिग्री ली है और उस यूनिवर्सिटी का एड्रेस क्या है, ये भी पूछते हैं, तो आपको देनी पड़ेगी वो।
एम्प्लॉयमेंट आप क्या करते हैं, मेरे केस में सेल्फ एम्प्लॉयड था तो इसका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने पड़ेंगे। अगर आप सैलरीड हैं तो आपको वही NOC, leave letter, three months या सिक्स मंथ्स का bank statement with salary slip ये आपको लगाना पड़ेगा। ये सब कुछ यहाँ आ गया। अब यह सातवां इंपॉर्टेंट, विजिट का पर्पज़ क्या है। तो मेरे केस में या मोस्टली केस में अपने टूरिज़्म ही होता है, तो आप टूरिज़्म कर दीजिए। कितने दिन आप रहना चाह रहे हैं और किस डेट को आप एंट्री करेंगे। अब यह है एड्रेस इन कोरिया। इस केस में जैसे हम लोग जैसे घूमने जाते हैं तो आप सिंपल बुकिंग डॉट कॉम से कोई भी फ्री वाली एंट्री करवा लीजिए और उसका होटल का नेम या हॉस्टल का नेम और उसका एड्रेस और उसका फ़ोन नंबर आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं, ये चलता है। तो साथ में आपके हैं तो आप बता सकते हैं यहाँ पे, कोई अगर वहाँ रहता हो तो आप बता सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और ये किया है, कोई अगर आपको इनवाइट कर रहा है, अपने केस में कोई होता नहीं है, इनवाइट कोई करने वाला है नहीं अपने को। फंडिंग डिटेल्स इंपॉर्टेंट है, आप साथ में कितना लेके जाएंगे, कैसे अपने आप को फंड करेंगे, आप बता सकते हैं यहाँ पे। और डिक्लेरेशन फॉर्म और ये हो गया, ठीक है। अगर आपको फॉर्म नहीं भरा जा रहा, कोई दिक्कत है, तो आप वी एफ एस में वन थर्टी रुपीज़ देख के ये फॉर्म आप फिल करवा सकते हैं। बाकी इसमें ऐसा कुछ पूछा नहीं है तो आप आराम से भर लीजिए, ऐसी दिक्कत नहीं है। तो ये था वीज़ा फॉर्म। इसके बाद में एक और फॉर्म इंपॉर्टेंट है इनका, वो है डिक्लेरेशन फॉर्म। ये देखते हैं, इसमें आपको सिंपल टिक टिक करके भरना ही है, कुछ ज़्यादा इसमें है नहीं ऐसा, एक पेज का ही फॉर्म है ये। तो ये था पूरा प्रोसेस कि आपने वी एफ एस से अपॉइंटमेंट लिया, अपने डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे किए, सारे फॉर्म्स भरे और आप वी एफ एस के ऑफिस गए, आपने एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह सबमिट करवा दिए। यूजुअली ये आपको आठ दिन की डेट देते हैं कि आप आठ दिन बाद आके अपना passport ले जाना है। अब ये सब कुछ प्रोसेस हो गया, तो अब देखना है अपने को कि भैया आपको passport ये अपना वीज़ा का स्टेटस कैसे चेक करेंगे। तो ये मैं आपको बता दूँगा आपको वीज़ा कैसे कैसे करेंगे। इसके लिए आप आइए गूगल महाराज पे, South Korea Visa चेक, ये देखिए ये है इसकी ऑफिशियल साइट साउथ कोरिया की, एप्लीकेशन चेक, ये यहाँ आना है हमें सब ये है, इन्होंने सैंपल दिया हुआ है, इसको छोड़ो, मैं आपको समझाता हूँ इजी वे में। हमें करना है डिप्लोमेटिक ऑफिस, ई वीज़ा का कुछ मत करना क्योंकि हमारे पास में उस टाइम सिर्फ passport नंबर होगा। हम डालेंगे अपना passport नंबर, वो सेम सोनी अरविंद, सरनेम पहले गिवन नेम बाद में, डेट ऑफ बर्थ, फर्स्ट ईयर, मंथ और डेट, ये हमें करना है सर्च, और नीचे ये देखो आ जाएगा। पहले जैसे अगर आपने आज एप्लीकेशन अपना जमा करवाई है VFS में, तो यूजुअली नेक्स्ट वर्किंग डे में आपका ये सिर्फ यहाँ तक आएगा, ये यहाँ ये नहीं आएगा, यहाँ लिखा आएगा एप्लीकेशन रिसीव्ड बाईस छः को हुई थी। और आप इसको कंटिन्यू चेक कर दीजिए, मेरा सातों दिन आया था ये वाला, ये देखिए ये है सिंगल वीज़ा एंट्री ट्वेंटी नाइन्थ को लग गया था, ट्वेंटी नाइन्थ नाइन्थ को लग गया था। और स्टे ये जो भी है स्टेटस स्टे जो कुछ वीज़ा टाइप है शायद, ये ऐसा आएगा। इसके बाद आप वीज़ा यहाँ से कर सकते हैं, मैंने कर रखा डाउनलोड, ऐसा करेंगे ये दिखा देगा, ये यहाँ मैंने खोल रखा है। तो ये है मेरा वीज़ा। साउथ कोरिया ने स्टिकर वीज़ा बंद कर दिया, आपको ई वीज़ा दे रहे हैं, तो ई वीज़ा ऐसा आएगा। वीज़ा ग्रांट नोटिस ये देखिए ट्वेंटी नाइन सिक्स बाईस अट्ठाईस पे अप्रूव हो चुका। आपके सिंगल एंट्री नाइन्टी डेज़ की वैलिडिटी, वैलिडिटी ऑफ वीज़ा और सी थ्री नाइन। तो ये आपका फाइनली वीज़ा लग गया, बाकी कुछ समझ में आया नहीं। ये है आपका साउथ कोरिया का वीज़ा। तो ये था पूरा प्रोसेस साउथ कोरिया के वीज़ा के बारे में। अब मैं आपको एक बार सारी चेकलिस्ट दोबारा बताता हूँ डिटेल के साथ में। तो देखिए, साउथ कोरिया के लिए आपको सबसे पहले अपना passport, सारे passport लगाने हैं। आपका जो करंट passport, जो वैलिड passport है, उसमें दो ब्लैंक pages छः महीने के वैलिडिटी के साथ में होने चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक इनका जो पॉइंट है वो है आपका अपडेटेड वीज़ा फॉर्म, जो आप VFS की साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तीसरा कवरिंग लेटर, ये इम्पोर्टेंट है, आपको लगाना है। कवरिंग लेटर में आपको सिंपल आपका passport नंबर, आपका नेम, आपका passport नंबर, आपका इंटेंशन, आप क्यों साउथ कोरिया जाना चाह रहे हैं, मतलब पर्पज़ ऑफ आपका जो विज़िट है वो, और कौन से डेट को जाएंगे और कितने दिन में वापस आ जाएंगे, एक करके आप एक, एक पेज का कवरिंग लेटर बना लीजिए। मेरे केस में मैंने सेवन डेज़ की ट्रेवल आइटनरी भी लगाई थी, तो बेटर है, उससे काउंसिल को थोड़ा ईजी रहता है कि आप कहाँ कहाँ जा रहे हैं। आइटनरी के अकॉर्डिंग ही आप अपनी होटल बुकिंग्स लगाइए, कोई पेड ज़रूरत नहीं है इस केस में। आप बुकिंग डॉट कॉम से फ्री कैंसिलेशन वाले होटल्स बुक करवा सकते हैं, आप हॉस्टल्स बुक करवा सकते हैं, शेयर अकोमोडेशन बुक करवा सकते हैं, लेकिन वो होनी आपके आइटनरी के मैच से चाहिए, उससे काउंसिल पे बहुत एक अच्छा इफेक्ट पड़ता है। तो मैंने सात दिन की आइटनरी, ट्रेवल आइटनरी और सात दिन की आइटनरी के अकॉर्डिंग ही मैंने अपने हॉस्टल्स बुकिंग्स दिखाई थी। आपकी रिटर्न कंफर्म टिकट ये मांगते हैं, वो लगा दीजिए। इसके अलावा मेरे पास में वन ईयर का ट्रैवल इंश्योरेंस था, जिसकी कॉस्ट अराउंड वन थाउजेंड USD है, वो मैंने एक साल के लिए रखी है, मैंने साथ में वो लगा दी थी। इनका health declaration form, isolation form, और अब बात करते हैं फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स की।
मेरे केस में जैसे मैं बिजनेसमैन हूँ तो मैंने अपना जीएसटी रजिस्ट्रेशन फॉर्म लगाया था, अपना करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट का सिक्स मंथ्स का बैंक स्टेटमेंट हर पेपर पर सील और बैंक ऑफिशियल के साइन के साथ दिया था। कई बार पूछते हैं कि आपका बैलेंस कितना होना चाहिए। यार ये कोई फिक्स इसका फॉर्मूला नहीं है कि बैलेंस कितना होना चाहिए। आपने आज वीज़ा के लिए अप्लाई किया है और मान लो आपने आज दस लाख रुपए डाले हैं तो वीज़ा आपको रिजेक्ट होने वाला है, सिंपल सी बात है। आपके पास बैंक अकाउंट में एक प्रॉपर वे में पैसा आना चाहिए और लगना चाहिए। एकदम पैसा सब मैसेज देखती हैं। मेंटेन मतलब मतलब मेंटेन बैंक हो आपका। तो मेरे केस में मेरे सेविंग अकाउंट में तीन लाख थे और करंट अकाउंट में लगभग ढाई लाख के आसपास थे। कुछ मेरे पास मेरी एफ डीज़ थी, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्टमेंट्स थे, एल आई सीज़ थी, तो मैंने वो भी लगाया था। ये हमेशा लगाना चाहिए, उससे क्या है आपका आपका जितना फाइनेंशियल बैकग्राउंड स्ट्रांग होगा, काउंसलर को ईजी रहता है कि नहीं ये बंदा यार वापस आ जाएगा। अब ये लगाइए। तो इन्वेस्टमेंट्स हो गया, पेपर्स हो गए, इसके अलावा दो photographs बताई थी मैंने आपको और मैंने कुछ साथ लगाए थे। ये डॉक्यूमेंट्स थे और ये हर जगह कॉमन ही चाहिए होते हैं। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो, कोई प्रॉब्लम हो, मेरे से हेल्प चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपकी मैं हेल्प कर पाऊँ।